प्रकृत से प्रेरित होकर कुछ बनाना, कुछ करणा अलग ही पलिदाम वालग ही अनुभः दीता है ऐसे ही सजंटा ने भी प्रकृत से प्रेरित होकर के एक खरपतवार नजी दबा को बनाया है जिसका इस्तिमाल गन्ना वा मक्का में उगने वाले सभी प्रकार के खर्पतवारों को खत्म करने के लिए किया जाता है इसका नाम है कलारिस इस्ट्रा कलारिस इस्ट्रा के परिणामों से हम बहुत सुखर महसूस करते हैं इससे हमारी फसल भी हरी भरी होती है और सभी खर्पतवार खत्म हो जाते हैं तो आईए जानते हैं कि कलारिस एक्ष्ट्रा के बारे में पिस्तार से मैं हूँ आपके साथ संजीव संकर्तिवारी स्वागत है आप सभी खा आपके अपने चैनल क्रियेट सैस में कलारिस एक्ष्ट्रा एक पोस्ट एमर्जन्स हर्विसाइड है यानि कि खर्पतवार उभने के बाद उन्हें खत्म करने वाली खर्पतवार नाची दवा है यह हमें प्रेमिक्स रूप से मिलती है इसमें हमें है मीसो ट्रियोन जो आपको मिलता है दो दस्मलों दो साथ प्रश्यत में और तीसरा होता है पत्तियों पर चिपकाने वाला और पौधों को हर्याली प्रतान करने वाला एड्जूवेंट केलारिस इस्ट्रक के छिड़काव के बाद गन्ना वा मक्का के सभी प्रकार के सक्री वचोड़ी पत्ति के खर्पतवार 3-5 दिन में सर करके जल करके खत्म हो जाते हैं कलारिस इस्ट्रक का प्रियोग आपको जब खर्पतवार 3-5 पत्ति के वस्ता में हो तभी कर लेना चाहिए बात करें अगर इसके प्रियोग के मात्रा की तो 1400 ml प्रति एकर 200 लिटर पानी के साथ इसका प्रियोग करना है इसकी जो विशाक्तता है वो नीले त्रिकोंड की है जब भी आप इसका प्रियोग करें तो तेज हवाएं ना चल नहीं हो और दूसरी बात ध्यान रखें अगर आप फ्लेट फैन या फिर फ्लेट जेट नाजल का प्रियोग करते हैं तो आपको प्रियोग के लिए नहीं लागू होता है बलकि जितने भी खरपत्वा नाशी दवाएं हैं उन सभी के लिए लागू होता है जब परसाथ 2-3 घंटे में हो जानी हो तब आप इसका प्रियोग ना करें ऐसे में प्रियोग करेंगे तो दवा धुल जाएगी और आपको कोई परिणाम नहीं मिल पएगा यानि कि परिणाम बहुत ज्यादा खराब हो जाएंगे जिससे आपके पैंसे पेकार जाएंगे तो आप सही पैंसल लेजे आपको सही परिणाम मिलेगा तो आज की वीडियो में इतना ही मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में और जानकारी के साथ तब तक के लिए राम राम